डेली, वीकली और मंथली rashifal के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो धनु यानी कि Sagittarius के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे शनि और बृहस्पति के प्रभाव के बारे में। शनि और बृहस्पति जब भी मिलकर किसी राशि को, किसी भाव को देखते हैं तो उस भाव को डबल एक्टिवेट कर देते हैं, और ऐसा ही धनु के लिए हो रहा है जब शनि और बृहस्पति अप्रैल के अंत तक आपके 12वें स्थान को दृष्ट करेंगे। दोनों ही मिलकर दृष्ट कर रहे हैं, शनि तीसरे भाव से तो बृहस्पति चौथे भाव से। तो इस वीडियो में हम इसी चीज़ पर चर्चा करेंगे कि अप्रैल तक जो आपका 12वां भाव एक्टिवेटेड है, डबल एक्टिवेटेड है, तो उसका आपके जीवन पर क्या क्या प्रभाव हो सकता है। जब भी कोई भाव इन दोनों द्वारा एक्टिवेट किया जाता है तो उसके रिजल्ट बहुत आराम से मिलते हैं। तो इस वीडियो में पॉजिटिव नेगेटिव दोनों चीज़ों की बात करूंगा और वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी बताऊंगा। जैसा मैं हर बार कहता हूं, लग्न राशि से अलग अलग rashifal नहीं बन सकते। अगर आपको अपना लग्न पता है तो वहां से ऑब्जर्व किया कीजिए, इनकेस नहीं पता तो राशि से इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण वीडियो का। पॉजिटिव पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। आपको कुंडली दिख रही होगी, आपका जो 12वां स्थान है वो डबल एक्टिवेटेड है, क्योंकि बृहस्पति की नवम दृष्टि है चौथे घर से, शनि महाराज की 10वीं दृष्टि है तीसरे घर से। अब 12वां स्थान प्रमुखतः विदेश का स्थान होता है, जीवन के अंत का स्थान होता है, मोक्ष का स्थान होता है और भोग का भी स्थान होता है। बहुत कारकत्व होते हैं, एक भाव के कई कारकत्व होते हैं, अलग अलग सिचुएशन के हिसाब से प्रेडिक्शन दी जाती है। अब 12वां स्थान क्योंकि अंत का स्थान है तो ये साफ बता रहा है कि लाइफ की एक जर्नी आपकी खत्म हो रही है और एक नई जर्नी शुरू होने वाली है। वो आप सबके जीवन में कुछ कुछ अलग अलग होगा। किसी की शादी हो रही होगी तो उनका जीवन बदलेगा, कोई वैराग्य की तरफ जाएगा, तो कोई मे बी जॉब चेंज करेगा, करियर में चेंजेस आएंगे। तो जो 3 महीने हैं कुछ चीज़ों का अंत होगा, एक लाइफ साइकिल का अंत होगा और एक नया लाइफ साइकिल स्टार्ट होगा। तो अंत से ही आरंभ होता है, तो ये इस समय धनु के लिए बहुत एप्ट बैठ रहा है। 12वां जो स्थान है वो बाहर का होता है, विदेश का होता है। तो जो लोग विदेश जाना चाहते हैं उनके लिए सबसे अच्छा समय है। आप अपने बिजनेस को बाहर लेके जाना चाहते हैं, आप जॉब के लिए बाहर जाना चाहते हैं, स्टूडेंट्स जो बाहर जाना चाहते हैं, बहुत अच्छा समय है। आप परमानेंटली विदेश में सेटल होना चाहते हैं, उसके लिए भी बहुत अच्छा समय है, क्योंकि बृहस्पति चौथे घर से ही बैठकर देख रहे हैं। इसके साथ ही जो लोग शॉर्ट टर्म ट्रैवल के लिए भी, यानी कि कुछ देर के लिए घूमने के लिए भी विदेश जाना चाहते हैं, उनके लिए भी समय बहुत अच्छा है, क्योंकि शनि तीसरे भाव से, जो कि यात्राओं का भाव है, वो तीसरे भाव से बैठकर देख रहे हैं। तो किसी भी उद्देश्य से आपको देश के बाहर जाना है, आपके लिए समय बहुत अच्छा है। जो लोग विदेशी कंपनियों में काम करते हैं, MNC आदि में काम करते हैं, ये समय आगे बढ़ने का है, ये समय अपने करियर में कुछ कर दिखाने का है, तो ये बहुत अच्छा है। मैंने ये कहा कि 12वां स्थान मोक्ष स्थान भी है, भोग स्थान भी है। अब वो डिपेंड करता है आप अपने जीवन में किस स्टेज पर हैं। तो वह लोग जिनकी शनि की ही दशा अंतर्दशा चल रही है, केतु की दशा अंतर्दशा चल रही है और थोड़ी एज ज़्यादा हो चुकी है, कहीं ना कहीं मोक्ष की तरफ उनका ज़्यादा झुकाव होगा। लेकिन जो लोग थोड़े से यंग हैं, अगर शुक्र की दशा अंतर्दशा चल रही है, राहु की दशा अंतर्दशा चल रही है, बुध जो कि इन दोनों में से किसी के साथ बैठे हैं या वक्री हैं, इनमें से किसी की दशा अंतर्दशा चल रही है, तो व्यक्ति भोग की तरफ जाएंगे। तो मोक्ष के लिए भी ये समय अच्छा है, कुंडली के हिसाब से होगा वो, और भोग के लिए भी समय अच्छा है। जब भोग की बात करते हैं तो जो शारीरिक सुख होते हैं, भौतिक सुख होते हैं, पैसा, लग्जूरियस चीज़ें, इन सब चीज़ों के लिए, इन सब चीज़ों को प्राप्त करने के लिए समय बहुत अच्छा है। जो 12वां स्थान है वो शयन कक्ष का भी है। तो कहीं ना कहीं अगर हस्बैंड वाइफ के बीच में फिजिकल कंपैटिबिलिटी के कुछ इश्यूज आ रहे थे, तो उन चीज़ों को सॉल्व करने के लिए भी जो 3 महीने का समय है ये बहुत अच्छा है, बहुत शुभ है। 12वां भाव कर्जे का भी होता है। तो अगर आपके ऊपर कोई कर्जा चढ़ा हुआ था, उसको उतारने के लिए, उस चीज़ में आगे बढ़ने के लिए, उसको सॉल्व करने के लिए बहुत अच्छा समय है। इसके साथ ही क्योंकि ये छठे भाव से सप्तम है, कहीं ना कहीं लीगैलिटी इसमें भी आ जाती है। आपका कोई कोर्ट केस आदि चल रहा था वो आगे बढ़ेगा, स्पेशली अगर आपका कोई क्रिमिनल केस चल रहा था और चीज़ें अगर विरुद्ध भी जा रही थी, तो ये वो समय है जब कहीं ना कहीं चीज़ें थोड़ा बहुत आपके फेवर में जा सकती है। जो 12वां भाव है वो बंधन का भाव भी होता है। तो हो सकता है इससे पहले जीवन में बहुत बंधन सा लग रहा हो, लेकिन ये जो 3 महीने हैं आपके जीवन के कई बंधन टूटेंगे, बंधन जो आपके पूरे इर्द गिर्द बंधे हुए थे वो खुलेंगे और आप अपने आप को ढंग से एक्सप्रेस कर पाएंगे। तो ये भी एक बहुत अच्छी चीज़ होती है। 12वां भाव हॉस्पिटल्स का भी होता है, बीमारियों का भी होता है। तो अगर कुछ स्वास्थ्य संबंधित प्रॉब्लम्स चल रही थी उनका अंत हो सकता है और स्वास्थ्य थोड़ा सुधर सकता है। जो 12वां भाव है वो पीड़ा का भाव है। जब दोनों से वो प्रभावित होता है तो पीड़ा से मुक्ति मिलती है। वो किसी भी तरह की पीड़ा हो, वो शारीरिक पीड़ा हो, कोई और दुख दर्द हो जो आपको हो रहा हो, कोई चिंता हो जो आपको सता रही हो, उन सब के अंत के लिए, उन सब के अंत के सॉल्यूशन के लिए ये जो 3 महीने का समय है बहुत अच्छा है। ये जो भाव है 12वां, ये नवे से चौथा भाव है, यानी कि आपके पिताजी की संपत्ति बढ़ सकती है, उनका कोई land related issues, property related issues कुछ चल रहे थे वो सॉल्व हो सकते हैं।
ये जो 12वां स्थान है ये चौथे से नवम है, यानी कि आपके लिए भी प्रॉपर्टी खरीदने के लिए, गाड़ी खरीदने के लिए ये बहुत शुभ समय है। इस समय में खरीदी गई कोई प्रॉपर्टी, कोई वाहन आपके लिए काफ़ी लाभकारी, काफ़ी शुभदायक रहेगा। ये जो भाव है ये दूसरे भाव से 11वां स्थान है और क्योंकि लग्न से 12वां है, जो मैंने शुरू में ही कहा था, जो लोग बाहर से संबंधित कुछ काम करते हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा समय होगा। इसके साथ ही यदि आपने कहीं पे इन्वेस्टमेंट करके रखी थी तो उससे भी लाभ प्राप्त हो सकता है। और इस टाइम पे जो आपके खर्चे होंगे वो भी बहुत शुभ खर्चे होंगे। कुछ ऐसे खर्चे होंगे जो आपको लॉन्ग टर्म में कुछ ना कुछ फ़ायदा अवश्य देके जाएंगे। तो ओवरऑल ये जो सारी शुभता है मुझे धनु के लिए दिख रही है, जिसका आपको अवश्य लाभ उठाने का प्रयास करना है। नेगेटिव पॉइंट्स की बात करते हैं। सबसे पहला, नींद। नींद ढंग से नहीं आएगी आने वाले 3 महीनों में। नींद कभी कभी टूट जाएगी, इंसोम्निया आदि ये सारी चीज़ें बहुत परेशान करेंगी आपको। दूसरा, कुछ लोगों से झगड़े हो सकते हैं, कुछ लोग जानबूझकर आपसे उलझ सकते हैं। कुछ असामाजिक कार्य करने के लिए आपको प्रेरणा मिल सकती है, यानी कि आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जो सामाजिक तौर पर स्वीकार्य नहीं होता या नहीं है और उसके कारण किसी प्रॉब्लम में भी आप पड़ सकते हैं। जीवन में संतुलन की थोड़ी कमी रहेगी, मानसिक संतुलन की कभी कभी कमी रहेगी और आपके पास ज़्यादा अथॉरिटी नहीं रहेगी। यानी कि ये समय है जब कई लोग आपको ओवर पावर करने की कोशिश करेंगे, आपको डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे और उसमें कहीं ना कहीं उनको सफलता भी प्राप्त हो सकती है। तो इन सारी चीज़ों का थोड़ा ध्यान रखिएगा और पैरों से संबंधित कोई प्रॉब्लम और आंखों से कोई संबंधित प्रॉब्लम आपको तंग कर सकती है, तो इन सब चीज़ों का आपने बहुत ध्यान रखना है। उपाय की बात करते हैं। 2 उपाय करने हैं, जब भी वीडियो देखें उसके अगले दिन ये उपाय कर सकते हैं। आपको बजरंग बली के मंदिर में जाना है और उनको एक मीठे पान का भोग लगाना है और खीर का भोग लगाना है। ये भोग लगा के आपको वहाँ बैठकर हनुमान चालीसा का 5 बार पाठ करना है। इसके साथ ही आपको उसी दिन शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर दूध से अभिषेक करना है। इसके साथ ही दूध से अभिषेक करने के बाद आपको शिवलिंग पर अष्टगंध का विलेपन करना है और फिर वहाँ पे बैठकर आपको शिव चालीसा का 3 बार पाठ करना है। ये उपाय कर लेंगे, आपके लिए प्रभाव अच्छा ही रहेगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।